हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज का जो Premix रहेगा, पांच क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री से रिलेटेड एंड पर्टिकुलरली आपके Mauryan Empire से रिलेटेड। तो शुरुआत करते हैं आज के Premix की। बहुत ही सिंपल सा एक पीवाईक्यू यहाँ पर डिस्कस करेंगे। 2002 का क्वेश्चन है, कह रहे हैं जो आपका इंडियन प्ले मुद्रा राक्षसा ऑफ विशाखादत्त जो उनके द्वारा लिखा गया था उसका सब्जेक्ट क्या था। पहले में कह रहे हैं conflict between the gods and demons of the ancient Hindu lore. Second में कह रहे हैं रोमांटिक स्टोरी थी अशोका और एक मर्चेंट थे विदिशा के, उनकी बेटी की। थर्ड में कह रहे हैं कि बेसिकली एक स्टोरी है आपके पावर स्ट्रगल की between the two Aryan tribes. और फोर्थ में कह रहे हैं court intrigues at the time of Chandragupta Maurya. तो यहाँ पर आप थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए ये जो आपका प्ले है मुद्रा राक्षसा जो कि विशाखादत्त द्वारा यहाँ लिखा गया था, बेसिकली इसमें चंद्रगुप्त मौर्य का जो साम्राज्य किस तरीके से उस दौरान बनाया गया था उसको ये दर्शाता है। ठीक है जी। तो यहाँ पर जो आपकी ओरिजिनल जो UPSC में जब क्वेश्चन पूछा गया था जो बी ऑप्शन थी तो वो यहाँ पर कुछ और थी। हमने थोड़ा सा आपको यहाँ दोनों ही स्टेटमेंट्स Mauryan Empire से रिलेटेड यहाँ पर देने के लिए या आपकी स्टेटमेंट यहाँ बी चेंज की है। ठीक है जी। तो डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है। तो इस तरीके से जितनी भी इंपॉर्टेंट कल्चरल इंपॉर्टेंसेज रहती है अलग अलग पीरियड्स के दौरान अलग अलग एम्पायर्स की, तो वो भी इंपॉर्टेंट रहती है कि उस तरीके से भी आपको क्वेश्चन पूछा सकता है। संस्कृत लैंग्वेज प्ले था। ठीक है जी। बेसिक्स आइडिया आपको यही है कि क्रिएटिव राइटिंग है बट इंटायरली फिक्शनल नहीं है। It is dated variously from the late seventeen century to the eighteen century. और बेसिकली यहाँ पर जो नाम रखा गया Mudra Rakshasa, it refers to the signet ring of the Rakshas which was stolen by the Chanakya spy. ठीक है जी। तो ये आपको बेसिक इंफॉर्मेशन इस क्वेश्चन से रिलेटेड, I hope आपने करेक्टली मार्क किया हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, सेकंड क्वेश्चन। अब यहां पर आपको चंद्रगुप्त मौर्य से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट्स यहां पर करेक्ट हैं। चार कोट्स दिए गए हैं, दो स्टेटमेंट्स हैं। पहले मैं कह रहे हैं चंद्रगुप्त मौर्य ने डिफीट किया था सेल्यूकस निकेटर को इन अराउंड 301 बीसी, और सेकंड में कह रहे हैं कि जो चंद्रगुप्त थे उन्होंने जैनिज्म अडॉप्ट कर लिया था। तो सिंपल सी दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन यहां पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए यहां पर आपकी दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट हैं और उसी के आधार पर सी ऑप्शन यहाँ पर हमारी करेक्ट ऑप्शन है। तो बेसिक सी नॉलेज जो हम यहाँ गेन करते हैं जब भी एक्सप्लेनेशन शेयर करते हैं तो थोड़ा बहुत देख लेते हैं कि पहली बात तो आपको पता ही है जो मौर्यन पूरी डायनेस्टी है, जो साम्राज्य था, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा हुई थी। ठीक है जी। किसके में हेल्प ली थी उन्होंने वहां पर? चाणक्य, जिन्हें कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं, चाणक्य नीति आपने सुना ही होगा। तो बेसिकली यहाँ पर क्या था कि सबसे पहले उन्होंने अपने आप को पंजाब में एस्टैब्लिश किया, फिर उसके बाद वो ईस्ट वेस्ट मूव किया, फिर उसके बाद जो आपका मगध वाला रीजन है वहां पर उन्होंने अपना कंट्रोल गेन कर लिया। तो बेसिकली जो सेल्यूकस आपके निकेटर थे तो उन्हें इन्होंने 301 बीसी में यहाँ पर हराया था, जिसकी वजह से काफ़ी रीजन था आपका अफगानिस्तान का, बलूचिस्तान का और कुछ आपके अफगानिस्तान और सब कॉन्टिनेंट के बीच का, जो कि बेसिकली वहां पर उसे चंद्रगुप्त मौर्य को उन्होंने सौंप दिया था। तो ये बेसिक्स इन्फॉर्मेशन थी। उसके अलावा अगर हम देखें जो आपके जैन टेक्स्ट और ट्रेडिशन के आधार पर कहा जाता है कि चंद्रगुप्त ने आपके जैनिज्म को अडॉप्ट कर लिया था। Then later on he went to the hills of Shravanabelagola, जो कि आपका बेसिकली बेलागोला जो कि आपका मैसूर के नजदीक है, ठीक है जी। भद्रबाहु के साथ वहां पर चले गए थे और जो आपकी सलखन्ना, जो एक death by slow starvation basically उसको वो कमिट कर दिया था उस पूरी प्रोसेस को। तो ये सिंपल सी इंफॉर्मेशन है जो कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और इसी तरीके से जो जो राज्य साम्राज्य रहते हैं उनमें कौन कौन से राजा आपके रहे हैं, क्या क्या उनका लाइफस्टाइल रहा है, क्वेश्चन आपको उस तरीके से पूछा सकता है। तो जनरली अगर हम देखें कि किस तरीके से आप हर एक किंग, कोई भी अगर आप हम देखें किसी भी किंगडम के बारे में या किसी किंगडम के किसी किंग के बारे में अगर आपको शॉर्ट नोट्स वहां पर तैयार करने हो तो कैसे कर सकते हैं कि सबसे पहले तो टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना जरूरी है कौन से टाइम पीरियड के दौरान उन्होंने वहां पर रूल किया, उनका सक्सेसर कौन था, आगे कौन आगे उनके बाद आया और उनसे पहले कौन था, तो इन दोनों के बारे में आपको पता होना जरूरी है, ठीक है जी। फिर अचीवमेंट्स क्या क्या थी उनकी, कि was a good good king और नॉट, तो ये सब चीज़ें भी आपको पता होनी जरूरी है। फिर खासकर कि किस तरीके की आइडियोलॉजी को भी वो फॉलो करते थे, यहाँ से आपको थोड़ा कंसेप्चुअल तरीके का क्वेश्चन पूछ लिया सकता है। बिटवीन द लाइंस पढ़ना थोड़ा जरूरी रहता है, क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछा जाए ताकि आप वहां पर इजीली उस क्वेश्चन को आंसर कर सकें। तो ये बेसिक से नोट्स अगर आप हर एक राजा के बारे में तैयार कर लेंगे तो कोई भी क्वेश्चन आए तो वहां पर आप ईजिली आंसर कर सकते हैं। एंड मोस्टली देखें कि जो इस तरीके के क्वेश्चन रहते हैं UPSC में तो अब तो काफ़ी कम हो गए इस तरीके के क्वेश्चंस पूछना, बट स्टिल हमारा तो पूरा यहाँ पर बनता है कि हम पूरा कवर करें, हर एक सेगमेंट कवर करें। बट जो आपके स्टेट पीसीएस है, ठीक है जी, तो वहां पर ऐसे क्वेश्चंस बहुत डायरेक्टली पूछ लिए जाते हैं। तो आई होप आपने इस क्वेश्चन को करेक्टली मार्क किया हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, थर्ड क्वेश्चन, अशोकन इंस्क्रिप्शन से रिलेटेड अब आपको यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट एक ऐसी है जो कि इनकरेक्ट है, ठीक है जी। तो बेसिकली पहले में क्या कह रहे हैं कि उनकी इंस्क्रिप्शन में आपकी ब्राह्मी, खरोष्ठी, प्राकृत, अरेमिक और ग्रीक लैंग्वेजेस यूज की गई थी। सेकंड में कह रहे हैं जो जितनी भी इंस्क्रिप्शन थी बेसिकली उनमें कुछ ऐसे की आइडियाज थे जो कि बुद्धास की टीचिंग के साथ एसोसिएटेड हैं, जैसे कि आपका एट फोल्ड पाथ हो गया, फोर नोबल ट्रुथ हो गया, गोल ऑफ निबाना हो गया, तो ये सभी चीजें वहां पर अशोका की इंस्क्रिप्शन में मेंशन है। थर्ड में कह रहे हैं कि जो आपके पिलर्स, जो पिलर एडिक्ट्स थे कि basically they were mostly inscribed in the later parts of his reign. और थर्ड फोर्थ में यहाँ क्या कह रहे हैं कि आपकी कोई भी स्टेटमेंट यहाँ पर इनकरेक्ट नहीं है, यहाँ पर आपकी डी ऑप्शन फिर करेक्ट ऑप्शन रहेगी। तो बेसिकली तीन स्टेटमेंट्स हैं, बताइए इनमें से कौन सी एक आपकी ऐसी स्टेटमेंट जो कि यहाँ पर इनकरेक्ट है, फिर मार्क कीजिए करेक्ट ऑप्शन, फिर डिस्कस करते हैं। तो देखिए अशोकन इंस्क्रिप्शंस, काफी ज्यादा इंस्क्रिप्शंस, अराउंड थर्टी प्लस इंस्क्रिप्शंस हैं यहाँ पर। अब उनमें क्या क्या चीजें मेंशन की गई हैं, इंपॉर्टेंट है। तो जैसे कि अगर आप देखें, अगर आप कोई भी स्टैंडर्ड सोर्स अपना रेफर कर रहे हैं हिस्ट्री पढ़ने के लिए, एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ने के लिए, तो वहां पर आपको डिटेल में सभी चीज़ें मेंशन होंगी। तो जैसे कि पहली स्टेटमेंट में बात हुई है कि ब्राह्मी, खरोष्ठी, प्राकृत, अरेमिक, ग्रीक लैंग्वेजेस, बिल्कुल इनका यहाँ पर यूज किया गया है, ठीक है जी। और हालांकि जो आपकी अरेमिक और जो ग्रीक लैंग्वेजेस हैं उनमें इन पर्टिकुलर लैंग्वेजेस का जो ओरिजिन है, जो सेंटर ऑफ ओरिजिन है, जो हम कह सकते हैं जो जो लोकेशन यहाँ ओरिजिनेट हुई हैं वहाँ के कुछ कॉन्सेप्ट्स को भी यूज करते हुए आपकी इंस्क्रिप्शंस में वो यूज किए गए हैं। ठीक है जी। बट यहाँ हैरानी वाली बात क्या है कि बुद्धा की जो टीचिंग्स थी, आपको पता ही अशोका जी उन्हें फॉलो करते थे, उनकी जितने भी धम्मा वाली जो फिलोसफी है उसे पूरा फॉलो किया, बट जितने भी ऐसे की आइडियाज थे तो वो इन इंस्क्रिप्शंस में मेंशन नहीं है। तो यहाँ पर आपकी B statement basically incorrect statement है। ठीक है जी। तो बेसिक से अगर हम बात करें टोटल, जैसे कि हमने बात की थर्टी प्लस थर्टी थ्री इंस्क्रिप्शंस हैं that are primary classified into major rock edicts, minor rock edicts, separate rock edicts, फिर आपके मेजर पिलर एडिक्ट्स आते हैं, फिर आपके माइनर पिलर एडिक्ट्स आते हैं। तो बेसिकली ये मेजर माइनर किस तरीके से है कि कौन कौन सी लोकेशन पर वो लोकेटेड है। ज़्यादा क्राउड वाली लोकेशन पर लोकेटेड है तो उसको मेजर कर दिया, जो आपके छोटे छोटे हम कह सकते हैं टाउन्स में लोकेटेड है तो उसे माइनर कर दिया। ठीक है जी। तो जो आपके edicts of the earlier half of this reign, तो basically they are inscribed on conventionally located rock surfaces और बेसिकली थ्रू आउट द एम्पायर वो डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। फिर आते हैं आपके पिलर एडिक्ट्स, पहले रॉक एडिक्ट्स से फिर आपके पिलर एडिक्ट्स। तो बेसिकली वो आपके later part of its reign वहां पर इंस्क्राइब किए गए थे और यहाँ पर रॉक की जगह आपके well polished sandstone monolithic pillars वहां पर यूज किए गए थे, जिसमें आपको हर एक को सरमाउंट किया गया था with a finely sculpted animal capital involving great technological expertise, जो कि उस दौरान आपकी प्रेवलेंट भी थी। ठीक है जी। कटिंग और एनग्रेविंग का पूरा यूज यहाँ पर किया गया था। और मोस्टली हम देखें तो ये जो आपका गंगा प्लेन है उसके आसपास के रीजन है तो वहीं पर ही ये लोकेटेड है। क्यों? क्योंकि बेसिकली उस दौरान उस वाटरवे के सोर्सेज को यूज किया जाता था इन्हें ट्रांसपोर्ट करने के लिए। ठीक है जी। तो बेसिकली जो जितनी भी इंस्क्रिप्शंस हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं कि लैंग्वेजेस कौन कौन सी यूज की गई हैं और बाद में आपकी ये लैंग्वेजेस जेम्स प्रिंसेप द्वारा भी आपकी डिसाइफर की गई थी। और इसी से ही रिलेटेड आपका 2016 में, आई थिंक यहाँ पर मैं करेक्ट हूँ, अगर मैं इनकरेक्ट होऊंगा तो प्लीज़ यहाँ पर माफ़ी चाहूँगा, आई थिंक 2016 में इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आया था कि किसने सबसे पहले आपकी ये जो आपकी जितनी भी इंस्क्रिप्शन थी डिसाइफर की थी, तो जेम्स प्रिंसेप द्वारा ये यहाँ पर डिसाइफर की गई थी। ठीक है जी। अब यहाँ पर एक और बात जो हमने सेकंड स्टेटमेंट में देखी कि जितने भी आपकी ये की एस्पेक्ट्स हैं, जो की टॉपिक्स हैं बुद्धा की टीचिंग के, एट फोल्ड पाथ हो गया, फोर नोबल ट्रुथ्स हो गया, गोल ऑफ निब्बाना, ये सभी चीज़ें आपके बेसिकली वहाँ पर इंस्क्रिप्शन में नहीं मेंशन की गई हैं। ठीक है जी। हालांकि जो आपकी डेफिनेट बुद्धिस्ट कोर आइडियोलॉजी है वो बेसिकली उनकी सभी इंस्क्रिप्शंस में भी और उनके वर्क में भी वहाँ पर दिखते हैं। तो ये बेसिक्स इन्फॉर्मेशन इस क्वेश्चन से रिलेटेड, आई होप आपने करेक्टली मार्क किया हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फोर्थ क्वेश्चन मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड। अब आपको यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको क्या बताना है इन चार स्टेटमेंट्स में से कौन कौन सी स्टेटमेंट्स आपकी यहाँ पर करेक्ट हैं। चार कोट्स दिए गए हैं। पहली स्टेटमेंट में क्या कह रहे हैं कि आपका एक ऑफिस था वहां पे समनिधत्री का, ठीक है जी, जो कि बेसिकली आपके रॉयल स्टोर्स के इंचार्ज माने जाते थे। सेकंड में कह रहे हैं कलिंगा आपका ऐड किया गया था as the fifth province in the Mauryan empire, किसके रेन के दौरान, किसके साम्राज्य के दौरान, बिंदुसार के साम्राज्य के दौरान। और थर्ड में कह रहे हैं जो आपका मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन था उस दौरान आपके टैक्सेस लगाए जाते थे दोनों ही कैश और काइंड में। और फोर्थ में कह रहे हैं कि बेसिकली जो आपका लैंड टैक्स था वो बेसिकली एक क्लास ऑफ ऑफिशियल्स द्वारा वहां पर कलेक्ट किया जाता था जिनका नाम है अग्रनमोई। ठीक है जी। तो ये चार स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, थोड़ा सोचिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को।
तो देखिए ये जो आपकी पूरी मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन है बहुत वास्ट एम्पायर था और उसी तरीके से उतना ही इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम वहां पर उन्होंने स्थापित भी किया था। तो पहली स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्टली बताई गई है यहाँ पर, ठीक है जी, कि आपका जो ऑफिस था जो कि रॉयल स्टोर्स के इंचार्ज थे, समृद्धत्री उन्हें वहां कहा जाता था। फिर उसके बाद बात आती है कलिंगा की, कि एज अ फिफ्थ प्रोविंस वो ऐड किया गया था Mauryan Empire में। पहले इन्हें चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया था, चार आपके मेजर स्टेट्स थे उनकी चार कैपिटल्स वहां पर रखी गई थी। बाद में बेसिकली आपका कलिंगा ऐड किया गया था, बट वो बिंदुसार के साम्राज्य के दौरान नहीं किया गया था, वो अशोका के साम्राज्य के दौरान किया गया था, ठीक है जी। तो सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर आपकी इनकरेक्ट है। उसके अलावा आपकी बाकी स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट हैं, फर्स्ट थर्ड एंड फोर्थ, और उसी के तहत आपकी यहाँ सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। तो बेसिक सी बातें कर लें, जो आपका मौर्यन पीरियड था, जैसे कि हमने बात की, इनोवेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस देखे गए, इलेबोरेटिव वहां पर एडमिनिस्ट्रेशन था, एकदम सॉलिड एडमिनिस्ट्रेशन उन्होंने स्थापित किया था। तो बेसिकली यहाँ पर जो अर्थशास्त्र है, बेसिकली जो कौटिल्य द्वारा वहां पर रखा गया था, तो उसमें आपके सभी चीजों के बारे में बात की गई थी, ठीक है जी। तो इसी में ही एक इंपॉर्टेंट चीज क्या थी कि जो आपका स्टेट हुआ it comprises of seven interrelated and interlocked अंग या प्रकृति जिसे हम कहते हैं, एलिमेंट्स जिसे हम कहते हैं। कौन कौन से थे? तो पहले में आता है आपका स्वामिन, मतलब जो राजा रहेगा वहां पर। फिर आपके अमात्य आएंगे जो उनके अंडर काम करेंगे, high officials, councillors, executive heads of the department, minister, जिनके बारे में हमने बात भी की पहली स्टेटमेंट में। फिर कौन आएंगे? जनपद की टेरिटरी कौन सी है और पॉपुलेशन क्या है, तो उनके बारे में भी यहां पर बात की गई। फिर दुर्गा के बारे में कि फोर्टिफाइड कैपिटल होना जरूरी है, आर्मी बहुत सही होनी चाहिए यहां पर। कोष के बारे में, बिना कोष के तो कोई आपका साम्राज्य वहां पर सस्टेन कर ही नहीं सकता, जब तक पैसा नहीं रहेगा तब तक आपका वहां पर कुछ भी नहीं किया जाएगा, ठीक है जी। तो कोष तो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता है आपके दंड बल कि जस्टिस और फोर्स, ये आपके साथ यहाँ सॉरी छह यहाँ पर अंग आपके बताए गए हैं जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और सातवां क्या है आपका मित्र, कि एलाइज होना भी जरूरी है, कि आसपास के जो स्टेट्स हैं उनके साथ भी संबंध होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। उसके अलावा जो आपके हमने बात की वहां पे जो नई कैपिटल वहां पे स्थापित की गई, नई आपका प्रोविंस ऐड किया गया था कलिंगा का, तो बेसिकली उससे पहले आपके चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। इन चार पार्ट्स में आप देख सकते हैं, यहाँ पर नोट्स में अपने कंपाइल भी कर सकते हैं। उसके अलावा फिर कलिंग आपका अशोका के राज्य के दौरान, उस साम्राज्य के दौरान वहां पर फिफ्थ प्रोविंस ऐड किया गया था, ठीक है जी। तो ये बेसिक्स इन्फॉर्मेशन थी जो कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट भी है, और अगर आपको लगता है आपने चीज़ें मिस कर दी हैं तो ज़रूर अपने नोट्स में इन्हें कंपाइल कीजिए। बढ़ते हैं आज के लास्ट और फाइनल क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पर दोबारा से आपको चार स्टेटमेंट्स दी गई हैं, तीन स्टेटमेंट्स हैं, फोर्थ आपकी नन ऑफ the above है। पूछा जा रहा है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर आपकी इनकरेक्ट है। पहले में कह रहे हैं कि जो इंस्टीट्यूशन ऑफ स्लेवरी था, ठीक है जी, कि वहां पर जो दास दासियों वाला जो आपकी एक संस्था थी ये पूरी, ये उस दौरान प्रेजेंट थी मौर्यन इंडियन में। सेकंड में कह रहे हैं जो ब्राह्मण और क्षत्रियास थे उन्होंने डोमिनेट किया सोशल हायरार्की को। थर्ड में कह रहे हैं कि जो आपकी पॉलिसी ऑफ संधि का क्या मतलब बनता है यहां पर, if one is stronger than the enemy. और डी में कह रहे हैं कि आपकी कोई भी स्टेटमेंट यहाँ पर इनकरेक्ट नहीं है, तो डी ऑप्शन आपकी करेक्ट ऑप्शन हो सकती है। थोड़ा सोचिए, तीन स्टेटमेंट्स में बताइए कौन सी एक इनकरेक्ट, अगर नहीं है तो डी ऑप्शन आपकी करेक्ट ऑप्शन है।
तो बेसिकली यहाँ पर जो आपकी इंस्टीट्यूशन ऑफ स्लेवरी है बिल्कुल करेक्टली बताया गया है, ये आपके उस दौरान प्रेजेंट थी, ठीक है जी, Mauryan Empire के दौरान प्रेजेंट थी। और जो आपके ब्राह्मण और क्षत्रिय थे उन्होंने डोमिनेट किया सोशल हायरार्की को। बट जो आपकी ये सी ऑप्शन है ये यहाँ पर इनकरेक्ट है। डिस्कस करते हैं, बट उससे पहले करेक्ट ऑप्शन मार्क करते हैं सी ऑप्शन। तो बेसिकली अगर हम बात करें कि जिस तरीके के जैनिज्म और बुद्धिज्म, जैसे कि आपने देखा चंद्रगुप्त जी ने वहां पर जैनिज्म अडॉप्ट किया, उसके बाद बिंदुसार आया, उसके बाद अशोका आए, उन्होंने बुद्धिज्म अडॉप्ट किया। तो हालांकि आपके बुद्धिज्म और जैनिज्म दोनों ही पूरे वर्ण सिस्टम को इतना अपोज करते हैं, बट स्टिल आपके जो ब्राह्मण और क्षत्रियास थे उन्होंने सोशल हायरार्की को Mauryan Empire के दौरान वहां पर डोमिनेट किया, ठीक है जी। बट जैसे जैसे ट्रेड बढ़ता गया, कॉमर्स बढ़ता गया, तो जो वैश्यास का जो सोशल स्टेटस था वो यहाँ पर ज़्यादा काफ़ी इंप्रूव हुआ, ठीक है जी, शूद्रास का भी इंप्रूव हुआ। और उसी के अलावा बात करें जो आपकी स्लेव पूरी इंस्टीट्यूशन के बारे में बात की कि, कि जो आपके दास और दासी थे, तो अशोकन इंस्क्रिप्शंस में भी उनका मेंशन किया गया है किस तरीके से उनके साथ उनके साथ बिहेवियर दिखाना है, तो ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पर बताई गई हैं, ठीक है जी। उसके अलावा अब जो कौटिल्य हैं उन्होंने यहाँ पे शतगुण सिक्स पॉलिसीज बताई हैं कि जो किंग को फॉलो करनी है इन these circumstances. पहली क्या है, पॉलिसी ऑफ संधि, कि पीस ट्रीटी रखनी है अगर one is weaker than the enemy, अगर उन्हें लगता है कि नहीं हम वीक हैं तो वहां पर वो पीस ट्रीटी फॉलो करेंगे। फिर उसके बाद क्या आता है, पॉलिसी ऑफ विग्रह, ठीक है जी, कि अगर एक लगता है कि जी नहीं हम तो स्ट्रॉन्गर हैं एनिमी से, तो ये पॉलिसी यहाँ पर फॉलो की जा सकती है। फिर आती है पॉलिसी ऑफ आसना कीपिंग क्वाइट, कि one is equally power to the enemy, कि वहां पर बिल्कुल सेम है। फिर फिर आती है आपकी policy of Yajna marching on military expedition if one is much stronger than enemy, कि बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है डेफिनेटली वहां पर एक्वायर कर सकते हैं, तो आपकी पॉलिसी ऑफ याना फॉलो की जा सकती है। फिर आती है आपकी पॉलिसी ऑफ समशया, कि basically seeking shelter with another king और इन फोर्ट, कि अगर किसी को लगता है कि वो बहुत ज़्यादा वीक हो चुके हैं, तो ये यहाँ पर आपकी छह पॉलिसीज हैं। और फिर लास्ट आती है क्या कि डबल पॉलिसी ऑफ द्वैधभवा, कि ठीक है जी संधि with one king and vigraha with the another, कि if one can fight the enemy with the help of an ally, कि वहां पर दुश्मन का दुश्मन जो दोस्त वाली बात आ जाती है कि वहां पर वो भी उस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं कि उन्हें लगता है कि जी नहीं मैं एक अलाई अपने साथ रखता हूँ फिर मैं इस पर्टिकुलर दुश्मन को हरा सकता हूँ, तो ये आपकी ड्यूअल डबल पॉलिसी भी यहाँ पर फॉलो की जा सकती है। तो ये छह पॉलिसीज यहाँ पर बताई थी जो कि आपको क्वेश्चन में भी किसी भी तरीके से पूछी जा सकती है, ठीक है जी। तो ये बेसिक्स इन्फॉर्मेशन है आज के Premix से रिलेटेड। I hope यहाँ पर आपने अच्छे से अटेम्प्ट किया हो। जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिए और इसी तरीके से रेगुलरली इस इनिशिएटिव को फॉलो करते रहिए ताकि जो हमारा 2022 का यहाँ पर टारगेट रखा गया है हज़ार क्वेश्चन का, डेफिनेटली हम अचीव करेंगे और हर एक थीम को यहाँ पर कवर करते हुए अचीव करेंगे ताकि आपका कोई भी ऐसा एस्पेक्ट ना रहे सिलेबस का जिससे रिलेटेड हमने क्वेश्चन डिस्कस ना किए हों, ठीक है जी। अगर आपका स्कोर यहाँ पर कम रहा है तो आपको क्या करना है कि दोबारा से एक बार रिवाइज कर लेना है, देखिए यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें मिस होगी उन्हें अपने नोट्स में कंपाइल कीजिए। और उसके अलावा अगर आपने पुराने सेशंस नहीं देखे हैं कि जैसे हमने पहले से ही शुरू कर दिया आपका थीम बाय थीम, जैसे आपका 2022 का Premix शुरू हुआ है तभी से हमने theme by theme, subject by subject वहाँ पर शुरू किया है। तो उसका जो प्लेलिस्ट का लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में आपको मेंशन कर देगा। काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे एक दो बच्चों के कि वहाँ पर प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है, तो वो भी आपको वहाँ पर मेंशन कर दीजिएगी ताकि आप दोबारा से उसे रिवाइज भी कर सकें। अब कल का दिन है हमारा पॉलिटी का, तो कल हम क्या डिस्कस करेंगे, amendment and basic structure of the constitution. तो इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड हम पांच क्वेश्चंस कल डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। थोड़ा रिवाइज करके आइएगा ताकि आप बहुत अच्छे से यहाँ पर परफॉर्म कर सकें। So that will be all, all the very best and have a good night.